Hello hi everyone today will check a video by Akshat इस बढ़ते market में कौन कौन से आठ अच्छे और सस्ते stocks खरीद रहा हूँ। Let's jump to the video.
Hi everyone आज के video में आपका स्वागत है। सबसे पहले मैं HDFC bank के एग्जांपल से शुरू करता हूं और एक बहुत इंपॉर्टेंट लर्निंग है जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सो, यहाँ से आप देख सकते हो कि मैंने HDFC bank में करीब करीब एक सवा करोड़ रुपए लगा रखा है। अगर आप कोटक बैंक भी इसमें इंक्लूड कर दो एंड इस तरीके के बैंक्स अगर आप इंक्लूड कर दो तो मेरा पोर्टफोलियो जो मैंने इसमें लगा रखा है वो काफ़ी बड़ा था। पिछले चार पाँच महीने से मैं काफ़ी बात भी कर रहा था कि यार देखो ये बैंक्स जो हैं ये फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है, अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी है, large cap blue chip companies हैं, रिजल्ट्स अच्छे आए हुए हैं, इन शॉर्ट फंडामेंटली स्ट्रांग है एंड जो इनकी प्राइस है, जिस कीमत पे ये stocks मिल रहे हैं वो भी ठीक ठाक कीमत पे मिल रहे हैं। तो मैंने इसमें अच्छा मोटा पैसा लगा दिया। पिछले एक महीने में चाहे आप HDFC bank देख लो, कोटक बैंक देख लो, सब ऊपर जा रहे हैं और 10-12% रनअप हो चुका है एक अच्छे खासे डिसेंट से स्टॉक में। अब आप बोलोगे कि यार आपका 10-12% तो रनअप हुआ, ऐसी कौन सी बड़ी भारी चीज़ हो गई। देखो यार, बात यह आती है कि जो आप एब्सोल्यूट रिटर्न कमाते हो ना, उसके बारे में हार्डली कोई बात करता है। अब अगर देखो मुझे लगाना हो छोटा पैसा किसी स्टॉक में तो मैं एक माइक्रो कैप पकड़ लूंगा और या <laughs> रादर चार पांच माइक्रो कैप पकड़ लूंगा, उसमें लगा दूंगा, उसमें से एक आध स्टॉक चल जाएगा और मैं सबको दिखाता घूमूंगा कि यार देखो मेरे ना डेढ़ सौ परसेंट रिटर्न बन गए या दो सौ परसेंट रिटर्न बन गए किसी स्टॉक में। इंपॉर्टेंट चीज़ ये होती है ना, आप इसको लॉजिकली सोच के देखो कि आपका पैसा जो इवेंचुअली बन रहा है एब्सोल्यूट टर्म्स में वो ज़्यादा मायने रखता है। सो, बढ़ता हुआ पैसा सबको अच्छा लगता है एंड सब अच्छे अच्छे stocks पकड़ना चाहते हैं बढ़ते हुए स्टॉक market में। इससे तो वेल्थ ग्रोथ होती है, लेकिन वेल्थ प्रिजर्वेशन भी एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है। तो उसके लिए मैं आपको आज के जो स्पॉन्सर्स हैं उनसे इंट्रोड्यूस करता हूँ, वो है डिटो। ये बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है जिसके थ्रू आप टर्म इंश्योरेंस खरीद सकते हो। अभी अगर आप नोटिस करोगे तो इन्फ्लेशन, जो महंगाई का दर है वो करीब करीब सात परसेंट से बढ़ रहा है और जो मेडिकल इन्फ्लेशन, जो टर्म इंश्योरेंस के प्रीमियम है वो करीब करीब चौदह परसेंट से बढ़ रहे हैं। तो बहुत तगड़ी तेजी पे ग्रोथ हो रही है प्रीमियम्स की। तो इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कि हम जल्द से जल्द एक इंश्योरेंस ले लें, उससे हमारी बेस लाइन सेट हो जाती है। अब बहुत सारे छोटे छोटे से पॉइंट्स होते हैं जो हम मिस कर देते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जब हम टर्म इंश्योरेंस लेना चाहते हैं तो हम सोचते हैं कि यार अस्सी साल तक का ले लें या साठ साल तक का ले लें। तो आपको लेना चाहिए साठ साल तक का, अस्सी साल का मत लेना, क्योंकि उसमें होता क्या है कि आपके बीस साल का प्रीमियम बहुत ज़्यादा लग जाता है। ऑन टॉप ऑफ that होता टिपिकली ये है कि अगर आपकी शादी ठीक ठाक एज पे हुई होती है तो जब तक आप साठ के होते हो, सिक्सटी ईयर्स के, तब तक आपके बच्चे सेट हो चुके होते हैं। तो इस तरीके के छोटे छोटे से पॉइंट्स हैं जिससे आपको क्लैरिटी मिल जाएगी कि आपको किस तरीके का टर्म इंश्योरेंस लेना है, कितना आपका पॉलिसी कवर होना चाहिए। तो ये सारे छोटे छोटे से पॉइंट्स आप डिट्टो के जो एक्सपर्ट्स हैं उनके साथ बात करके सीख सकते हो। आप ये फोन कॉल फ्री में, absolutely free of cost schedule कर सकते हो। आप लिंक यूज कर लेना जो डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दी हुई है। तो इसी के साथ वापस चलते हैं मेन video. तो लेसन ये निकल के आता है कि जब आपको एक अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी दिखती है अच्छे stocks में जो फंडामेंटली बहुत स्ट्रांग हो, जिसमें आपको लग रहा है कि यार देखो अच्छा मोटा पैसा लगाया जा सकता है, कीमत अच्छी मिल रही हो, टाइमिंग अच्छी चल रही हो, तो आप उसमें मोटा पैसा लगा के बैठ जाओ और फिर चमत्कार देखो, आपकी वेल्थ एक्चुअली में बहुत अच्छे से ग्रो करेगी। क्योंकि आप लॉजिकली सोच के देखना एंड आप देख भी लेना HDFC bank की परफॉर्मेंस अगले एक डेढ़ दो साल में, आपको पता चलेगा कि यार you know जब आप पीछे मुड़ के देखोगे ना डेढ़ दो साल पहले की, आपको लगेगा कि यार बहुत अच्छा मौका था, H D F C bank खरीद के बैठ जाना चाहिए था या इस तरीके के अच्छे सॉलिड stocks खरीद के बैठ जाना चाहिए था, होल्ड करे रहते, बहुत अच्छा रिटर्न बनता हमारा एब्सोल्यूट टर्म्स में। तो ये एब्सोल्यूट रिटर्न बनाना एक बहुत इंपॉर्टेंट स्किल है जो आपको समझ में आनी चाहिए स्टॉक market में। सेकंड सवाल ये आता है कि देखो यार मार्केट तो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, ऑल टाइम हाई हिट कर रहा है, तो अब अच्छे फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग stocks बचे ही नहीं है जिसमें हम पैसा लगा सकें। नहीं, अच्छी बात यह है स्टॉक market के बारे में कि आपको हमेशा अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी अगर आप एक फंडामेंटली पेशेंट इन्वेस्टर हो और आपको बिजनेस एनालिसिस समझ में आती हो। तो इस वीडियो में बहुत ही सिंपल आसान भाषा में मैं आपके साथ कुछ stocks डिस्कस करूंगा। ये स्टॉक बाइंग रिकमेंडेशन नहीं है, मैं आपको सिर्फ ये बताऊंगा कि मेरे हिसाब से अच्छे बिजनेस क्यों है। मैं अपना पर्सपेक्टिव दूंगा। काफ़ी सारी कंपनियों में मेरा पैसा लगा हुआ है, मेरे वीडियो बनाने से कोई स्टॉक हिल नहीं जाएंगे, इतनी बड़ी मेरी कम्युनिटी है नहीं कि मैंने अक्षत श्रीवास्तव ने स्टॉक बना दिया, ये X Y Z H D F C bank, उनकी ट्रिलियन डॉलर मार्केट कैप हो रही है और स्टॉक हिल रहा है because मैंने वीडियो बना दिया। ऐसा नहीं होता। स्टॉक market में इतना पैसा आता है, इतना पैसा आता है कि मेरे वीडियो बनाने से कुछ नहीं होने वाला, कुछ इंपैक्ट नहीं होने वाला स्टॉक market का। मैं वीडियो सिर्फ बनाता हूँ अपनी कम्युनिटी के लिए, जिससे कि आप फंडामेंटल बिजनेस समझ सको किसी कंपनी का और अपने हिसाब से अपने पोर्टफोलियो को एडजस्ट कर सको। किसी भी तरीके की रिकमेंडेशन नहीं है, आप अपने हिसाब से सोच लेना, मेरा पर्सपेक्टिव समझ लेना, दूसरे इंसान का भी पर्सपेक्टिव समझ लेना जो एक अलग तरीके की ओपिनियन दे रहा हो, एंड फिर अपनी समझ के हिसाब से आप अपने इन्वेस्टमेंट डिसीजंस ले लेना। तो चलिए कहानी को आगे बढ़ाते हैं एंड मैं आपके साथ छह सात stocks डिस्कस करूंगा जो मेरे हिसाब से एक अच्छे बाइंग लेवल पे हैं, एक ब्रेकआउट दिखा रहे हैं। मैं आपको समझाऊंगा भी कि ब्रेकआउट क्यों हो रहा है और ये stocks आगे चल के अच्छा कर सकते हैं प्रोवाइडेड कि मार्केट बना रहे। मैंने हाल ही में एक इंग्लिश वीडियो भी किया था, मैं लिंक डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में, आप उसको जाके देख लेना, आपको ओवरऑल 2024 का मार्केट पर्सपेक्टिव भी समझ में आ जाएगा, उसको आराम से देख लेना, बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट वीडियो है, तो मैं लिंक डाल देता हूं, आप उसको देख लेना। तो चलिए कहानी आगे बढ़ाते हैं एंड सबसे पहला स्टॉक जो मेरे हिसाब से अभी भी बहुत अच्छे सॉलिड लेवल पे है वो है H D F C bank, Kotak bank. अभी तो ब्रेकआउट शुरू हुआ है, इसमें अच्छा रिटर्न बनेगा मेरे हिसाब से। अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, तो सबसे पहले फंडामेंटल्स देख लेते हैं। यही फंडामेंटल बातें मैंने तीन महीने पहले करी थी, यही फंडामेंटल बातें मैं आज कर रहा हूँ और यही फंडामेंटल बातें मैं आज से तीन महीने बाद करूंगा। तो ऐसा कोई मेरा पर्सपेक्टिव चेंज नहीं हो रहा, मेरी सारी की सारी पोजीशंस बनी हुई है और मैं इसे अभी हाल फिलहाल तो बनाए रखूंगा। तो आप देख सकते हो कि यार ऑल टाइम हाई रेवेन्यूज पे है, ऑल टाइम हाई प्रॉफिट्स पे है, कोई इशू नहीं है। In terms of compounded profit growth कि बड़ी कंपनी है, कईयों को लगता है कि यार H D F C bank और बड़ा बनेगा कि नहीं बनेगा, बिल्कुल बनेगा। बीस परसेंट के कैगर के हिसाब से बढ़ रहा है ना। प्रॉफिट ग्रोथ रेट जो होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, because जितना मुनाफा कंपनी कमा रही है उसी को तो आगे चल के री इन्वेस्ट करेगी। तो फ्रॉम that perspective आप देख सकते हो कि अच्छे खासे प्रॉफिट लेवल पे कोई इशू नहीं हो रहा है। लोग फालतू की बातें बनाते हैं कि यार H D F C bank double नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता। आप यार एप्पल की स्टोरी जाके देखो, आप एप्पल को सर्च करो कि एप्पल का मार्केट कैप कितना है और आपको फटाफट समझ में आ जाएगा कि ट्रिलियन डॉलर की कंपनी वैसे डबल होती रहती है हर तीन चार साल में। तो ऐसा नहीं है कि बड़ी कंपनी डबल नहीं होती। इनफैक्ट अब बिजनेस इस तरीके से बन रहे हैं कि जो मोनोपोली कंपनीज हैं जिनकी अच्छी खासी मार्केट शेयर होती है वो इनफैक्ट ज़्यादा बेटर करती हैं एंड उसके बहुत सारे अलग रीजन है, किसी और वीडियो पे बात करेंगे। लेकिन हाल फिलहाल अभी आप समझ लीजिए कि देखिए बिजनेस परफॉर्मेंस के हिसाब से एचडीएफसी बैंक हो गया, कोटक बैंक हो गया, कॉर्पोरेट रिजल्ट्स में कोई कमी नहीं है। दूसरा सवाल आता है कि अच्छा यार ऐसा तो नहीं कि हम बहुत बढ़ी हुई कीमत पे खरीद रहे हैं, तो ठीक है उस बारे में भी बात कर लेते हैं। अब इस स्टॉक का एवरेज पी आप इस लाइन से देख सकते हैं, डॉटेड सी लाइन है, हो सकता है आपको दिख नहीं रही हो वीडियो पे, तो मैं आपको बता देता हूँ कि एवरेज पी जो एचडीएफसी बैंक का निकल के आता है वो करीब करीब 30 के आसपास का निकल के आता है। अभी इसका पी रेशियो चल रहा है 19 के आसपास, इसमें पीई एक्सपेंशन होगा, मोस्ट लाइकली होगा। कब होगा उसके मैं आपको लिख के नहीं दे सकता स्टैम्प पेपर पे, वो आपको थोड़ा बहुत चांस लेना पड़ता है। अगर आपको कहीं से भी पैसा कमाना है तो भाई साहब आपको थोड़ा बहुत तो इन्वेस्टमेंट रिस्क लेनी पड़ेगी, ये बहुत ही सिंपल सी बात है। तो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है, बिल्कुल है। From a PE expansion point of view growth opportunity है, बिल्कुल है। टेक्निकल्स इसके सॉलिड है कि नहीं और कितना रिटर्न बन सकता है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो आप यहाँ से देख सकते हो, और मैंने ड्रॉ आउट ऑलरेडी कर रखा है कि ये जो एचडीएफसी बैंक का है उसका लॉन्ग टर्म ट्रेडिंग चैनल है, एंड ये डेटा मैंने पिक करा है 2017 के आसपास का, तो काफ़ी लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से है, क्योंकि आप एचडीएफसी टाइप का स्टॉक खरीद रहे हो तो यार आप you know दो चार साल का तो व्यू पॉइंट बना के चलोगे और चलना भी चाहिए। तो उस हिसाब से अगर आप एक लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव होल्ड करते हो कि यार मेरे को ऐसी कोई ज़रूरत नहीं है पैसे वैसे की, एक दो साल होल्ड करके देख लेते हैं, देखते हैं क्या होता है। तो अगर इकोनॉमी अच्छा करती है तो इसमें आपका कितना प्रॉफिट होने की संभावना है, वो संभावना निकल के आती है एटलीस्ट 20%, क्योंकि 20% तो यहाँ से सीधा सीधा अभी गेन होता हुआ नजर आ रहा है। एंड ये डिस्पाइट the fact कि पिछले एक महीने में 10% गेन हो चुका है, राइट। तो 20% गेन पे तो ये फटाफट पहुंच जाना चाहिए। अब हो सकता है ये फटाफट का मतलब एक महीना हो, दो महीना हो, मुझे नहीं पता कितना टाइम लगेगा, लेकिन बिल्कुल 20% गेन तो डेफिनेटली नजर आता है। फिर इसमें भी चैनल ट्रेडिंग होते हुए भी ये एक दिन यहाँ पे पहुंचेगा। अब हो सकता है ये यहाँ पे जाके पहुंचे या हो सकता है ये यहाँ पे जाके पहुंचे, लेकिन यहाँ पे कैटेगोरिकल फॉर्म में एटलीस्ट इस स्टॉक पे 20% सी ए जी आर तो दिखता है अगर मार्केट टिका रहे, right. That's part A. Part B is कि अभी आपने सुना होगा बहुत सारे स्टॉक मार्केट एक्सपर्ट्स को कि यार लार्ज कैप में बहुत तेजी आने वाली है, एफ I I वापस आने वाले हैं, दुनिया भर की बातें। भाई एफ I I वापस आएंगे तो कहाँ आएंगे, H D F C type के स्टॉक में तो आएंगे, राइट। सो ये एक सिंपल सा सोचने वाला मुद्दा हो जाता है, एंड इसीलिए मेरे हिसाब से H D F C bank, Kotak bank type के stocks अभी भी बहुत अच्छे बाइंग लेवल्स पे हैं। अब दूसरा सवाल यहाँ पे आता है लगा हुआ कि यार स्मॉल फाइनेंस बैंक अक्षत आप बहुत बात करते थे एंड आपने बहुत खरीदे, अब आपने बात करनी छोड़ दी। ऐसा नहीं है यार, देखो मेरे सौ सौ डेढ़ डेढ़ सौ परसेंट प्रॉफिट बन चुके हैं। For example Ujjivan small finance में इतना बोलता था, इक्विटास, बंधन, ये सारे बैंक्स में अच्छा रिटर्न बना हुआ है, काफ़ी तगड़ा रिटर्न बना हुआ है, अच्छे बैंक्स हैं ये। लेकिन अब इशू क्या हो गया है कि इनने रनअप बहुत दे दिया है। तो अब मुझे पता नहीं है कि यार ये ओवर वैल्यूड है, अंडर वैल्यूड है, मैं इतनी बुद्धि लगाऊंगा नहीं, मैं सिंपल सा ये देखूंगा कि यार जो अंडर वैल्यूड मिल रहा है वो खरीद लो, बाकी फिर अपना एंजॉय करो लाइफ। क्या फालतू की चीज़ों में लगे रहते हो कि ये ना दिन भर स्क्रीन पे टंगे हुए हैं, देख रहे हैं भाई साहब आर एस आई आ गया इसमें, ये फलाना डीम का चीज़ आ गई। नो, ये सब मैं नहीं करता, फालतू का टाइम अपना वेस्ट नहीं करता। सिंपल सा पॉइंट है कि जो चीज़ ओवर वैल्यूड दिख रही है अब मैं उस पर पीछे नहीं भागूंगा, हो सकता है और रनअप दे दे, बहुत बढ़िया बात है, मेरा पोर्टफोलियो और बढ़ जाएगा। थोड़ा सा नीचे आ गया तो कोई बात नहीं, अपना प्रॉफिट इतना ऑलरेडी बना हुआ है कि अपन अब्जॉर्ब कर सकते हैं 20 30 40 परसेंट उसमें रन डाउन जो है। थोड़ा प्रॉफिट बुक करके रख लो, ये मैंने भी किया है। अगर आपको इस तरीके के फंडामेंटल पॉइंट समझने हैं तो मैं रोज स्टॉक मार्केट के बारे में कमेंट्री देता हूं अपनी यूट्यूब मेंबर कम्युनिटी पे। अगर आप सीरियस इन्वेस्टर हो, अगर आप 4-5 लाख रुपए साल के डालते हो स्टॉक market में, तो डेफिनेटली ज्वाइन कर लेना। आरओआई बहुत पॉजिटिव है, आपका फायदा हो जाएगा। हर कोई जिसने भी यूट्यूब मेंबर कम्युनिटी ज्वाइन करी है, उसमें आप कमेंट्स पढ़ के देख लेना, 99.99% लोग जो है वो खुश हैं। अब वो 0.1% तो खैर क्रिप करते ही है, no doubt about that. 0.1% हो सकता है शायद क्रिप करते हो, लेकिन फीस बहुत कम रखी हुई है, बहुत ही मार्जिनल सी फीस है, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा सीरियस इन्वेस्टर्स की कम्युनिटी बन सके, क्योंकि ओपन चैनल पे तो यार हर कोई you know अपनी ओपिनियंस देता रहता है एंड कुछ उसमें फिल्टर नहीं रहता, तो वो फिल्टर लगाना ज़रूरी है। तो इस हिसाब से कम्युनिटी मेंबरशिप डिज़ाइन करी हुई है, बहुत ही बेसिक से फीस पे आप एक महीना ट्राई करके देख लेना और उसके खुद रिजल्ट देख लेना। तो ये तो हो गया दूसरा पॉइंट। अब तीसरा पॉइंट आता है कि अच्छा ऐसा कोई स्टॉक है जो अभी ब्रेकआउट देने की कगार पे हो और हो सकता है अच्छा ब्रेकआउट दे दे। तो मेरे हिसाब से आवास फाइनेंशियर्स, इसके बारे में मैंने पहले भी बात करी है। आपको नोटिस करने वाली बात यह है कि आवास फाइनेंशियर्स जो है वो एक स्मॉल कैप कंपनी है। स्मॉल कैप का मतलब छोटी कंपनी है। तो अब छोटी कंपनी है तो यार उसमें वॉलेटिलिटी भी बहुत ज़्यादा रहेगी। आपने खुद ही देखा होगा स्टार्टअप्स वगैरह में कि भाई साहब एक दिन तो बहुत अच्छा चल रहा था, हज़ारों करोड़ की फंडिंग आ रही होती है, फिर अगले दिन बाजे बज जाते हैं। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि छोटी कंपनी है। इस तरीके की समस्या H D F C bank, Hindustan Unilever वगैरह में नहीं होगी। तो आप थोड़े से हाई रिस्क निवेशक हो तो आप आवास फाइनेंशियर्स कंसिडर कर सकते हो। अब मैं क्यों बोल रहा हूँ आवास फाइनेंशियर्स, उसका भी मैं आपको रीजन बता देता हूँ। तो यहाँ पे आप देखो अभी all time high profits, all time high revenue, कोई समस्या नहीं है बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से। ग्रोथ रेट कंपनी का अच्छा है और किस कीमत पे आपको मिल रही है, देखो पी रेशियो एकदम पिटा हुआ है, एकदम डाउन ट्रेंड में चल रहा है स्टॉक। अब हो सकता है कि और 5-7% गिर जाए, किसको क्या पता, लेकिन आप खुद सोच के देखो, खुद सोच समझ लगाओ अपनी क्या जो बिजनेस होता है, अगर बिजनेस प्रॉफिट कमा रहा है, मुनाफा कमा रहा है, सेल्स उसकी ठीक है, कोई ऐसी मेजर प्रॉब्लम लग नहीं रही है बिजनेस में, अच्छे दाम पे मिल रहा है तो खरीद के बैठ जाओ। क्योंकि होता क्या है कि जो हम सोचते हैं कि यार फंडामेंटली कंपनी के रिजल्ट अच्छे आए हैं तो एकदम प्राइस एकदम से बढ़ जाना चाहिए या एकदम मैच हो जाना चाहिए, ऐसा रेयरली होता है। आपने कई बार खुद ही नोटिस किया होगा कि रिजल्ट्स अच्छे आते हैं तो भाई साहब और गिर जाता है स्टॉक, और एकदम रद्दी कबाड़ा रिजल्ट्स आते हैं तो बढ़ जाता है स्टॉक। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि शॉर्ट टर्म में जो फंडामेंटल्स होते हैं और जो स्टॉक प्राइस होती है वो कोरिलेटेड नहीं होती। फिर से बोलता हूँ कि शॉर्ट टर्म में जो फंडामेंटल होते हैं stocks के और जो प्राइस होता है उसका वो कोरिलेटेड नहीं होता, लेकिन लॉन्ग टर्म में जो प्राइस होती है वो कैच अप कर जाती है फंडामेंटल्स के साथ। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है because यही एक मेजर डिफरेंस होता है इन्वेस्टर्स का। जो अच्छे इन्वेस्टर्स होते हैं वो इस पॉइंट को समझते हैं, और जो ट्रेडर प्रवृत्ति के लोग होते हैं कि इनको हर दिन कुछ ना कुछ खलबली करनी होती है market में आके, वो ये पॉइंट समझते नहीं है, राइट। सो आपको पहले स्टैंड लेना है कि आप इन्वेस्टर हो कि आप ट्रेडर हो। मैं एक इन्वेस्टर हूँ, मैं मैक्रो इन्वेस्टर हूँ, मैं डाइवर्सिफाइड इन्वेस्टर हूँ, तो मैं आपको अपना पर्सपेक्टिव समझा सकता हूँ। अब आपको ट्रेडिंग सीखनी है तो आप किसी और से सीखें, ये वीडियो आपके लिए रेलेवेंट नहीं है फ्रॉम that perspective. वापस आते हैं आवास फाइनेंशियर्स की स्टोरी पे। अब आप खुद सोच के देखिए कि आवास फाइनेंसर जैसा स्टॉक क्यों बढ़ेगा, क्योंकि आवास फाइनेंसर का 70-80% बिजनेस जो आता है वो किससे आता है? होम लोन देने से आता है। अब होम लोन कब लेंगे लोग? जब इंटरेस्ट रेट कट जाएगा। इंटरेस्ट रेट कब घटने वाला है आप न्यूज उठा के देख लो, पढ़ लो थोड़ा सा, आपको खुद पता चलेगा कि जो यूएस का फेडरल बैंक है उसने खुद अनाउंसमेंट करे कि अगले साल हम 3 इंटरेस्ट रेट कट करेंगे। तो अब यूएस ऐसा तो है नहीं कि सिर्फ यूएस कर देगा और बाकी कंट्रियां मुंह ताके देखती रहेंगी, नहीं, वो भी करेंगी अपना इंटरेस्ट रेट कट।
भारत में आरबीआई भी इंटरेस्ट रेट कट करेगा, तो जब इंटरेस्ट रेट कट करेगा तो लोग ज़्यादा मकान बनाएंगे कि कम मकान बनाएंगे? तो शॉर्ट आंसर आता है ज़्यादा मकान बनाएंगे। तो क्या होगा भाई फिर आवास फाइनेंसर जैसे स्टॉक पे तो बढ़ जाएगा, सिंपल सा पॉइंट है, इसमें ऐसा कोई आपको बहुत खास बुद्धि लगानी नहीं है। अब कितना बढ़ जाएगा, अब ये एक बहुत अच्छा सवाल आता है। इसमें मैं आपको गारंटी नहीं दे सकता कि कितना बढ़ेगा, लेकिन उसके लिए आपको थोड़ा सा टेक्निकल्स पता होना चाहिए। अब मेरे हिसाब से देखिए यहाँ पे स्टॉक जो था वो डाउन ट्रेंड में था, इनफैक्ट अभी भी डाउन ट्रेंड में है एक तरीके से आप कह सकते हो। यहाँ से बाउंस बैक आया तो ये एक बहुत अच्छा सपोर्ट लेवल आपका बन जाता है। लेकिन इसमें नोटिस करने वाली बात यह है कि स्टॉक का जो ट्रेडिंग चैनल था वो करीब करीब कहाँ पे आता है, वो आता है यहाँ पे। तो इसमें हंड्रेड परसेंट गेन दिखता है इस स्टॉक में, और हंड्रेड परसेंट आपका हो सकता है एक साल में बन जाए, हो सकता है तीन साल लग जाए, मैं तो बोल रहा हूँ चार साल लग जाए, तो ऐसा थोड़ी कि आप यार बर्बाद हो गए, चार साल आपने स्टॉक खरीद के रख लिया तो। क्योंकि मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि नंबर्स अच्छे हैं स्टॉक के, right. I mean fundamentally company sound है, अभी तो ऐसा कोई इशू दिख नहीं रहा। अब कोई आ जाएगा तो यार इसमें पर्सपेक्टिव भी बदल लेंगे, लेकिन हाल फिलहाल ऐसा कोई आपको फंडामेंटल पॉइंट दिखता है ना, आप मुझे कॉमेंट में ज़रूर बताइएगा जिसके हिसाब से आपको भरोसा ना हो रहा हो, राइट। तो ये हो गया दूसरा तीसरा स्टॉक जो हमने बात करी। अब चलते हैं नेक्स्ट स्टॉक के प्रति। एंड यहाँ पे मैं आपको एक नई चीज़ बताऊंगा कि आपको है ना थोड़ी सी मोमेंटम इन्वेस्टिंग भी समझ में आनी चाहिए एक ग्रोथ market में। तो मोमेंटम इन्वेस्टिंग क्या होती है? मोमेंटम इन्वेस्टिंग का मतलब होता है कि आपने खरीदा मान लो सौ रुपए पे और आपने बेच दिया एक सौ बीस रुपए पे। मोमेंटम इन्वेस्टिंग करी जाती है यूजली जब मार्केट बढ़ रहा होता है। तो अभी मार्केट बढ़ रहा है तो देयरफॉर हमें कुछ ऐसे स्टॉक भी आइडेंटिफाई करने चाहिए जिसमें आप मोमेंटम इन्वेस्टिंग कर सको। अब यहाँ पे मेरा पर्सपेक्टिव चेंज इस प्रकार हो जाता है कि लोग यूजली करते हैं मोमेंटम ट्रेडिंग, मैं करता हूँ मोमेंटम इन्वेस्टिंग। अब इसमें डिफरेंस क्या हुआ, देखिए मोमेंटम ट्रेडिंग का मतलब हुआ कि आपने, जैसे एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं कि आपने क्लीन साइंस एंड टेक, ये आपको अच्छी कंपनी लग रही है, आपने जाके इस पर ट्रेडिंग कर लिया, आपने आरएसआई वगैरह देख लिया, एमएसीडी देख लिया, एंड दुनिया भर के टेक्निकल पैरामीटर्स देख लिए, आपको लगा कि यार अभी स्टॉक जो है वो पंद्रह सौ रुपए पे है, सत्रह सौ तक जाएगा, सत्रह सौ पे मैं अपनी पोजीशन काट दूंगा। तो आपने खरीद लिया और बढ़ गया और आपने अपनी पोजीशन काट ली और डेढ़ सौ रुपए के आसपास का प्रॉफिट बुक कर लिया, एक स्टॉक खत्म कहानी, राइट। अब मैं क्या करूंगा कि क्योंकि मैं इस स्टॉक में मोमेंटम इन्वेस्टिंग करना चाहता हूं तो सबसे पहले तो मैं इसकी फंडामेंटल स्टडी करूंगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल ये कंपनी उठाते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि यार प्रॉफिट में कोई कमी नहीं है, प्रॉफिट अच्छा चल रहा है, सब कुछ बढ़िया चल रहा है। ए बी, ये किस इंडस्ट्री में आता है, तो मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि clean science and tech actually में करता क्या है। ये बनाता है परफॉर्मेंस केमिकल्स। मोस्टली इसका सत्तर परसेंट के आसपास का बिजनेस आता है परफॉर्मेंस केमिकल से। अब परफॉर्मेंस केमिकल्स क्या होते हैं, जैसे आपने हैवी ड्रिलिंग मशीन्स देखी होगी तो उसके अंदर जो केमिकल डलता है ड्रिल करते टाइम पे वो एक स्पेशलाइज केमिकल बनता होगा। तो एक तरीके से आप बोल सकते हो कि ये स्पेशलिटी केमिकल्स हो गया है ना, ये परफॉर्मेंस केमिकल्स हो गया। सिमिलरली अलग अलग तरीके की मशीन्स होती हैं, उसमें अलग अलग तरीके के केमिकल्स चलते हैं। कई कंपनियां कस्टम ऑर्डर देती हैं कि यार हम लोग है ना ये स्पेशल सी एक बहुत मशीन बना रहे हैं जिसमें ना पांच रोड इकट्ठी बन जाए, समथिंग लाइक this, right. तो उसमें क्या करेगा, उसमें आप भाई साहब आपको कुछ स्पेशल केमिकल चाहिए होगा, तो ये कंपनी जाके क्या करेगी, ये इस तरीके के केमिकल्स बनाएगी। तो ये हो गया परफॉर्मेंस केमिकल्स। तो करीब करीब कंपनी का सत्तर पचहत्तर परसेंट बिजनेस परफॉर्मेंस केमिकल से आता है। एंड सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपको नोटिस करना है यहाँ से, एंड ये चीजें समझ में इसलिए आनी चाहिए क्योंकि मैं आपको भी बताऊंगा कि मैक्रो इकोनॉमिक्स कैसे काम करती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये डाइवर्सिफाइड बिजनेस है। छत्तीस परसेंट बिजनेस इसका इंडिया से आता है, बीस परसेंट चाइना से आता है, सिमिलरली अमेरिका से आता है, कुछ पंद्रह परसेंट यूरोप से आता है, एंड बाकी सारी कंट्रीज में भी आता है।
तो एक हाईली डाइवर्सिफाइड बिजनेस है। अब डाइवर्सिफाइड बिजनेस है, एक्सपोर्ट ओरिएंटेड बिजनेस है, तो एक्सपोर्ट की जो भी सिचुएशन चल रही होगी दुनिया में उसका impact clean science and tech पे डेफिनेटली पड़ेगा। ये हमें एक्नॉलेज करने वाली बात है क्योंकि इसका मेजर कंजम्पशन इंडिया में नहीं हो रहा है। अभी आपने क्या नोटिस करा होगा मैक्रो इकोनॉमिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से कि चाइना के थ्रू बहुत एंटी डंपिंग चल रही थी, क्योंकि चाइना में बहुत ज़्यादा माल बिक नहीं रहा था, इंडस्ट्रियल यूसेज उनकी कम थी, कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ कम थी, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ कम थी। तो चाइनीज़ कंपनियों ने क्या किया कि भाई साहब माल बस बेचो, यहाँ वहाँ फेंको, जितने भी रेट पे बिक रहा है बेचो, तो वो उसको बोलते हैं dumping process, right. So China ने बहुत भर भर के डंपिंग करी एंड उसकी वजह से क्या हुआ, बहुत सारी स्पेशलाइज्ड केमिकल्स कंपनियाँ, स्पेशलिटी केमिकल्स इंडिया में, बहुत सारी मैन्युफैक्चरिंग कंपनियाँ, बहुत सारी कंपनियों को नुकसान हुआ। अब क्या है कि अब ये कहानी पूरी होती हुई नजर आ रही है, क्योंकि आप डंपिंग एक पॉइंट तक ही तो करोगे। अब चाइना में वापस ग्रोथ रिवाइवल हो रहा है, वो आपको स्टोरी बताई नहीं जाती बट हो रहा है। यूएस में भी ग्रोथ जो है वो वापस रिवाइव कर रही है, इंडिया में ऑलरेडी कर चुकी है। So to cut the long story short, it's not as if कि हमेशा चाइना डंप ही करता रहेगा पूरी जिंदगी भर, डेकेड ऑन डेकेड डंप करता रहेगा, तो ऐसा नहीं होगा। ये स्टोरी भी कहीं जाके खत्म होगी और ऐसा लग रहा है कि ये स्टोरी अब खत्म हो चुकी है। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, ये आप प्राइस से फिगर आउट कर सकते हो। आप यहाँ से देख सकते हो कि इसमें एक बहुत अच्छा डाउन ट्रेंड बना था, ये आप देख सकते हो, ये डाउन ट्रेंड बना बना बना, यहाँ पे जाके कंसोलिडेशन हुआ और अब ये स्टॉक ऊपर जाता हुआ नजर आ रहा है। अब हो सकता है कि यार ये ना थोड़ा सा ऐसे इस तरीके से एक्ट करे और फिर ब्रेकआउट दे, लेकिन अभी एटलीस्ट ये लगता है कि ये बॉक्सिंग पूरी हो चुकी है और कंसोलिडेशन खत्म की तरफ है, राइट। सो ये तो हो गया पहला पार्ट। दूसरा, आप रिस्क प्रोफाइल देख लो स्टॉक में कि अगर आप देखो कि इस स्टॉक ने आईपीओ किया था यहाँ पे करीब करीब सोलह सौ रुपए पे, पूरा इसने डांस अपना कंप्लीट करा, यहाँ वहाँ घूमा, एंड कितना टाइम हो गया यार, ये 2021 हो गया, अब अपन 2024 में पढ़ रहे हैं, तो कितने साल हो गए, ढाई साल हो गए, राइट। ढाई साल में इसने कितना रिटर्न दिया, जीरो परसेंट रिटर्न दिया। और ऐसा था क्या कि यार बिल्कुल ही मतलब रद्दी बकवास स्टॉक हो, लॉस पे लॉस हुए जा रहा है, and you know companies employ fire कर रही है, दुनिया भर के नाटक, नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं था। ठीक ठाक सी परफॉर्मेंस है, चलो ठीक है यार, बहुत महान परफॉर्मेंस नहीं है, बाउंस बैक हो रहा है, तो मेरे हिसाब से एक अच्छे कंसोलिडेशन जोन में कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है। सबसे अच्छी बात स्टॉक की है कि ये मिड कैटेगरी या मिड कैप कैटेगरी में आएगा, सोलह हज़ार करोड़ इसका वैल्यूएशन है एंड ये स्टॉक और इस तरीके के मिड कैप कंपनियां जो होती हैं एंड बहुत सारी कंपनियां इंडिया में, ना सिर्फ क्लीन साइंस बट बहुत सारी कंपनियां जो मिड और स्मॉल कैटेगरी की हैं वो लार्ज कैप बनेंगी। अब हो सकता है कि पाँच साल लगे, दस साल लगे, ये वो, लेकिन जो मिड कैप स्मॉल कैप होती है उसमें संभावना ज़्यादा होती है, प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होती है कि इसका market cap four X five X हो जाए, राइट। सो थोड़ा सा एक्सपोजर सेंसिबली अगर अपन ले सकें, अपनी समझ के हिसाब से उसमें अपनी पोजीशन कंसोलिडेट कर सकें ओवर टाइम, एक थोड़े से सेंसिबल वे में इन्वेस्ट कर पाएँ एंड वॉलेटिलिटी झेल पाएँ। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ तो वॉलेटिलिटी झेलना होता है, तो वॉलेटिलिटी झेल पाएँ। तो उस केस में इसी तरीके के जो stocks होते हैं जो चार पाँच गुना होते हैं, वो इनमें से एक कैंडिडेट ये अच्छा है।
गारंटी मैं नहीं ले सकता, मैं आपको स्टैम्प पेपर में फिर शुरू हो जाएंगे लोग कि यार स्टैम्प पेपर पे लिख के दो, अगर प्रॉफिट बन गया तो हमारा, लॉस हुआ तो तुमसे वसूलेंगे। तो ऐसा मत करना, अपनी समझ के हिसाब से आप लोग और रिसर्च करना और पढ़ाई करना, थोड़े से और एनुअल रिपोर्ट्स वगैरह पढ़ना, एंड जब भी, भी आपको कॉन्फिडेंस आ जाए तो आप इस तरीके से और इन्वेस्ट कर सकते हो। तो चलिए अब अगले स्टॉक के बारे में बात करते हैं। ये भी थोड़ा सा रिस्की स्टॉक होगा मेरे हिसाब से, एंड इस स्टॉक का नाम है पीवीआर आइनॉक्स। अब इसमें फंडामेंटल थीसिस क्या है? देखिए सबसे इंपॉर्टेंट फंडामेंटल थीसिस तो ये है कि अगर आप 2020-21 के आसपास जाओगे, सबने भाई साहब कहानी बेचनी शुरू कर दी थी, नेटफ्लिक्स आ गया है, प्राइम आ गया है, एंड ये नो फलाना ढींगा ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स आ गए हैं, बिल्कुल थिएटर ख़त्म ही हो जाएगा, कोई थिएटर जाएगा ही नहीं, ये वो। फिर मूवीज़ आनी शुरू हुई, पठा, फिर पठान आई, पता नहीं हीरोपंती आई, नहीं हीरोपंती नहीं आई, कोई और आई थी, मेरे को नाम नहीं याद। तो बहुत सारी अच्छी अच्छी मूवीज़ आई, अब अच्छी तो नहीं पता लेकिन कुछ भी कॉन्ट्रोवर्शियल मूवीज़ आई, एंड लोगों ने थिएटर वापस जाना शुरू कर दिया। और अब आपको समझ में आ रहा होगा कि यार देखो जो ओ टी टी है, नेटफ्लिक्स, प्राइम, ये सब, उनकी अपनी ऑडियंस है, एंड जिनको जाके थिएटर में मूवी देखनी है सलमान भाई की या शाहरुख भाई की, वो तो देखेंगे ही देखेंगे, आप उनको कुछ नहीं कर सकते। तो सौ बातों की एक बात, ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स की अपनी ऑडियंस है, जो आपके सिनेमा में जाके, जो थिएटर में जाके मूवीज देखते हैं, उनकी अपनी एक अलग ऑडियंस है। इनफैक्ट जो प्रोड्यूसर डायरेक्टर हैं, जो फिल्म बनाने वाले लोग हैं, उनको भी ये बात समझ में आ रही है। इनफैक्ट अब आजकल तो जो फालतू की फुद्दू फिल्में होती हैं वो तो सीधे ओ टी टी में रिलीज कर देते हैं, जैसे आर्चीज हो गई और पता नहीं क्या क्या हो गया। यार आप लोग मुझे कोट मत कर देना, ये मैं मजे के लिए बोल रहा हूँ ये सब बातें। तो इस तरीके के सीधे उनको पता है यार थिएटर में रिलीज करी बेइज्जती और होगी, सीधे ओ टी टी में रिलीज कर दो, तो हो सकता है शायद ये रीज़न हो। एंड फिर कुछ बड़े पर्दे पे रिलीज होती है। तो सौ बातों की एक बात, बेसिकली ऑडियंस जो है वो सेग्रीगेट कर दी है, एंड जो आपका थिएटर गोइंग ऑडियंस है उसके थ्रू भी अच्छा खासा मोटा पैसा बनाया जा सकता है। तो यही कुछ रिफ्लेक्ट हो रहा है नंबर्स में भी, आप देख सकते हो। At least revenue point of view से कंपनी बहुत सॉलिड कर रही है, हाईएस्ट एवर सेल्स हैं, सेल्स फिगर है, प्रॉफिट में वो ट्रांसलेट नहीं हो रहा है। अब इसका भी बहुत इंटरेस्टिंग रीजन है। इसका इंटरेस्टिंग रीजन ये है कि इसमें काफ़ी इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट करी गई है, right, in terms of revamping PVR, क्योंकि 2020-21 के आसपास इन लोगों को भी समझ में आ गया था कि देखो यार जो हमारा अभी चल रहा हुआ जो मॉडल है ये तो चेंज करना पड़ेगा, इसमें हमें एडवर्टाइजमेंट ज़्यादा करने पड़ेंगे, हमें टाई अप ज़्यादा करने पड़ेंगे, हमें जो पेमेंट प्लेटफॉर्म्स होते हैं उनके साथ डिस्काउंटिंग करनी पड़ेगी और दुनिया भर की चीज़ें इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करने में जाएंगी। तो अभी आपको खर्चा दिख रहा है, लेकिन ऐसा कोई रीज़न नहीं है कि ये कंपनी वापस प्रॉफिटेबल नहीं होगी। इनफैक्ट आप देख सकते हो कि इसकी लगातार हिस्ट्री थी प्रॉफिटेबल रहने की। ये 2020 के बाद नेगेटिव में चली गई है क्योंकि एक तो ओवरहैंग रहा है। ओवरहैंग का मतलब कि यार जो चीज़ थी, जो फंडामेंटल इशू था वो था, एंड उसकी वजह से उनको हिट लगी, एंड उसके बाद इनने अपना मॉडल चेंज किया। तो अभी ये मॉडल चेंज हो रहा है। अब आप जाके बाद में खरीदोगे ये स्टॉक तो आपको बहुत महंगा मिलेगा। ऐसी कुछ कहानियां मुझे पता है अभी होंगे बहुत विरले लोग, वो भी आके कमेंट करेंगे लॉस मेकिंग कंपनी है वो। यार देखो जोमैटो की स्टोरी देख लेना, मैंने बहुत टाइम पहले जोमैटो के बारे में बोला था, उसके बाद तो बहुत सारे लोग बोलने लग गए, एंड अभी मैं 60-70% प्रॉफिट में तो डेफिनेटली बैठा हूँ। मैंने चेक नहीं करा अपना पोर्टफोलियो, एंड उस समय पे भी यही बातें चल रही थी कि यार यार जोमैटो ये जो है ये तो नेगेटिव स्टॉक है, ये प्रॉफिट नहीं बनाता, ये वो।
अब देखो भाई, अगर प्रॉफिट बनाने लग गया तब तो आपको बहुत महंगा मिलेगा स्टॉक, तो आपको अपने समझ के हिसाब से खरीदना पड़ेगा। अगर आपको भरोसा है कि कंपनी प्रॉफिट जनरेट कर लेगी, हो सकता है छः महीने में करे, हो सकता है बारह महीने में करे, हो सकता है दो साल में करे, जब प्रॉफिट जनरेट कर देगी ना तो जहाँ पे अभी स्टॉक है उससे आपको साठ सत्तर परसेंट तो महंगा मिलेगा ही मिलेगा, राइट। सो ये एक सिंपल सा व्यू पॉइंट हो गया एंड इसीलिए अभी आपको थोड़ा सा सस्ता भी मिल रहा है। अब आप बाद में जाके खरीदोगे तो आपको महंगा मिलेगा। अब मेरे हिसाब से इसमें कितना रिटर्न बनना चाहिए, आप यहाँ से देख सकते हो कि यहाँ पे चल रहा है मैसिव एग्रीगेशन। इनफैक्ट इस पूरे जोन में चल रहा है मैसिव एग्रीगेशन एंड ये जो मैसिव एग्रीगेशन होता है ये होता है बड़े प्लेयरों के थ्रू। अब बड़ा प्लेयर ना यहाँ नहीं खरीदता कि उसने यहाँ पे खरीद लिए हैं कि भाई साहब पंद्रह सौ रुपये में हमने स्टॉक खरीद लिया और हमारे अठारह सौ बन जाएंगे तो हम अपनी पोजीशन कट करके निकल जाएंगे। ये ट्रेडरों वाला फालतूपन नहीं करते, वो वो खरीदते हैं पंद्रह सौ रुपये पे और बेचते हैं छः हज़ार में, राइट। सो मैं भी उन्हीं के साथ लगा रहूँगा कि भाई जो अपने इन्वेस्टर बंधु जो हैं वो ले जाएंगे स्टॉक साढ़े पाँच छः हज़ार तक, तब देखेंगे क्या करना है। अभी तो हाल फिलहाल मेरा टारगेट निकल के आता है तीन हज़ार के आसपास, तो तब तक तो मैं डेफिनेटली होल्ड करूँगा, तो उसके बाद देखता हूँ कि क्या करना है स्टॉक में। तो चलिए अभी मेरे पास और भी stocks से डिस्कस करने के लिए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वीडियो थोड़ा बड़ा हो जाएगा और मुझे कहीं जाना भी है, तो मैं अब फटाफट निपटा देता हूँ वीडियो दो चार मुख्य बातें करके कि अभी लोगों के मन में है कि यार IT stock खरीद लें, ये फलाना ढींगा स्टॉक बहुत ज़्यादा चल रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है। देखिए IT के साथ दिक्कत ये है कि अभी उसने पच्चीस तीस परसेंट का रनअप दे दिया है, बहुत अच्छा तगड़ा रनअप दे दिया है, तो मैं उसको बोलूँगा कि कहीं ये मीडियोकर कैटेगरी में अभी, ऐसा नहीं कि बहुत अंडर वैल्यूड है, ऐसा भी नहीं कि बहुत ओवर वैल्यूड है। तो आप अगर आपको चुनिंदा stocks मिल रहे हैं तो आप कर सकते हो इन्वेस्ट। मेरे पास कोई IT stock है? Absolutely not, not even one stock जो मैंने डायरेक्टली इन्वेस्ट करा हुआ IT में। मैंने भर भर के पैसा डाला था IT index में, जिसमें मैं इंडेक्स में बैठा हुआ पच्चीस तीस परसेंट के प्रॉफिट में एज ऑफ now. ऐसा क्यों किया था मैंने? अगेन वो एचडीएफसी बैंक की स्टोरी किया, मेरे को सेफ लगा, मैंने भर भर के पैसा डाल दिया उसमें एंड ठीक है, अब मजे हैं, राइट, एब्सोल्यूट रिटर्न आपका बन गया है तो आप खुश हो उस चीज़ में। अब नेक्स्ट पॉइंट आता है कि consumer durable, right, consumer durable बहुत पिट गए हैं, वापस आएंगे नहीं आएंगे। देखिए मैं बिलीवर हूँ कंज्यूमर ड्यूरेबल स्टोरी का, बट अनफॉर्चुनेटली इंडिया में क्या हो रहा है कि इंडिया में जो कंजम्पशन है, एटलीस्ट जो upper middle class, middle class का कंजम्पशन, लोअर क्लास का कंजम्पशन, वो नहीं बढ़ रहा है। वहाँ पे दिक्कत है, लोगों की नौकरियां जा रही हैं, उनके पास डिस्क्रेशनरी इनकम नहीं है, तो बहुत सारी टाइप की प्रॉब्लमें चल रही हैं जब आती है middle income, lower income segment of Indian society. ये मैं कोई पॉलिटिकल स्टेटमेंट नहीं जारी कर रहा हूँ, मैं आपको जेन्युइन डेटा जो है मैं आपको वही बता रहा हूँ, आप अपनी रिसर्च खुद कर सकते हैं इस बारे में। तो इसकी वजह से कंज्यूमर ड्यूरेबल्स डेफिनेटली हिट हो रहे हैं। अब इसका प्लान क्या है कि इस चीज़ को सॉल्व कैसे कर रही है सरकार? बेसिकली वो आपको ये लत लगवाने की कोशिश कर रही है कि भाई आप लोन लेके खरीदते चलो, जिसको बोलते हैं कंज्यूमर ड्यूरेबल लोन्स। तो आपको बहुत सारे कंज्यूमर लोन्स दिए जा रहे हैं, बहुत अच्छी फैसिलिटीज़ के साथ दिए जा रहे हैं कि आप अपना क्रेडिट कार्ड लिंक कर लो यूपीआई से, खरीद लेना, आप है ना ये कर लो अपने बैंक के साथ, खरीद लेना, ये आपको कैशबैक दे देते हैं, आप खरीद लेना। तो हो सकता है इस कंज्यूमर लेंडिंग की वजह से डिमांड का रिवाइवल हो। क्या डिमांड का रिवाइवल होगा? होना चाहिए मेरे हिसाब से, लेकिन इसमें टाइम लगेगा। ये एक हाइपर ग्रोथ सेगमेंट नहीं है। ये चीज़ मुझे इन्वेस्ट करने के बाद कंज्यूमर ड्यूरेबल में समझ में आई। धीरे धीरे करके ओवर टाइम मैं अपनी पोजीशंस कट करूंगा। मैं इसमें लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर नहीं हूँ, मुझे बहुत ज़्यादा स्कोप एटलीस्ट पंद्रह बीस परसेंट तीस परसेंट के आसपास की ग्रोथ नहीं दिखती, इसलिए मैंने धीरे धीरे करके अपना मोस्टली पोर्टफोलियो शिफ्ट कर दिया है फाइनेंस की तरफ। करीब करीब अभी मेरा सत्तर पचहत्तर परसेंट पोर्टफोलियो फाइनेंस में है, आगे चल के अस्सी पचासी परसेंट होगा।
क्योंकि वो एक, क्योंकि ये एक मेजर सेगमेंट है जहाँ पे मुझे मैसिव ग्रोथ दिखती है भारत में। लेकिन मैं आपको कंफ्यूज नहीं करना चाहता, मैं एक लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव दे रहा हूँ, आप अपना पर्सपेक्टिव मिलाएं उस पर। ऐसा नहीं कि एकदम बर्बाद हो जाएगी डिमांड, कुछ आएगी नहीं। मेरा ऑब्जेक्टिव ये है कि मैं एक हाई ग्रोथ इंडस्ट्री में रहूँ। कंज्यूमर ड्यूरेबल मुझे हाई ग्रोथ इंडस्ट्री नहीं दिख रही, मैं अभी बेच के निकल भी नहीं रहा हूँ। कुछ stocks मेरे पास लॉस में पड़े हुए हैं, मैं अभी होल्ड करा हुआ हूँ, कोई इशू नहीं है, आ जाएगी, एक मौका मिलेगा निकलने के लिए। लेकिन जब भी, भी मुझे मौका मिलेगा तो मैं निकल जाऊँगा कंज्यूमर ड्यूरेबल से। एंड ये सारी इन्फॉर्मेशन मैं शेयर करता हूँ।